कि दो ही कलर गुलाब का यूस किया जा रहा है और बाकि तीन कलर का हडिंजा फ्लावर इसमें लगाय जा रहे हैं और भी डिटेलिंग वीडियो के लिए हमारे चैनल पर आप लोग कमेंट कर सकते हैं गेट मंडप पिस्टेज किस परकार से बनाया जाता है अल्डेडी हमारे चैनल पर वीडियो पड़ा हुआ है आप लोग जाकर कि हमारे चैनल पर वीडियो दे सकते हैं यदि आप लोग हाइड्रोलिक पाल की खरीदना चाहते हैं उसकी डिटेलिंग वीडियो हमारे चैनल पर पड़ी हुई है जो गाजियाबाद में कंपनी है और वहां पर आप ल पहले अभी मैंने जेस्ट अपलोड किया हूँ एक हडिंजा फ्लावर और गुलाब की चटाई किस परकार से बनाए जाती है इसकी डिटेलिंग वीडियो मैंने अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है और आप जाकर के वो भी देख सकते हो भी फॉम की सीट में बनाया हुआ है और बहुत सारे वीडियो हमारे चैनल पे आल्रेडी पढ़ चुकी है पंडाल की भी पड़ी हुई है गड़ेश पूजा पंडाल की है दुर्गा पूजा पंडाल की वीडियो है और लश्मी पूजा पंडाल की है जहांकी की बहुत सारी वीडियो टाली पे किस प्रकार स जहांकि सजाया जाता है उसकी डिटेलिंग वीडियो भी हमारे चैनल पर पड़ी हुई है आप लोग जा करके हमारे चैनल पर वीडियो देख सकते हैं और आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक करें और सेर करें कमेंट करके जरूर बताएं कि वीडियो आप लोगों को कैसा लगा, इसमें देख सकते हैं, फ्लावर लग लग चुके हैं, और मैं अब इसमें पत्ते का यूज करूंगा, जो रखे हुई हैं, साइड में छोटे-छोटे पत्ते हैं, थोड़ा समय आप लोगों को उसका भी जस्ट कुछ स सेकेंड का वीडियो वो भी रहेगा, उसको लगाने के बाद ये वाला जो मैं हाथ में ले रहा हूँ, आप लोग देख सकते हैं, यही सारे पत्ते इसमें भरे जाएंगे, और ये सारे फिक्स कर लिए जाते हैं, इसमें चिपका लिए जाते हैं ताकि ये निकले रहा, साता है, डिपेंट करता है कि फ्लावर जो लगें हैं उसमें फ्लावर की क्वालिटी क्या है, उसका कोस्ट क्या है, उसके उपर डिपेंट करता है कि वो चटाय का प्राइस क्या है, जैसे कि आप जो है कारनेशन यूज करते हैं, तो उसमें पैसा कम लगेगा, और इसमें ज्यादा लगता है गुलाब हडिंजा में ज्यादा पैसा यू लगता है तो चलिए और और भी बहुत सारी वीडियो आप लोग लोग हमारे चनल पे मिल जाएंगे तो चलिए ठांस पर ओस्टिंग इस वीडियो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद चलिए नेक्स्ट बुद बाइ, टेक केर.